जयपुर में कोरोना वायरस का संक्रमण का कहर जारी है तो वहीं अब प्रशासन की ओर से कोरोना संदिग्ध जिनको क्वारंटाइन किया गया था, उनको अब स्वास्थ्य ठीक होने पर वापस घर भेजा जा रहा है। इसी कड़ी में सिंधी कैंप स्थित होटल नीलम में बनाए गए क्वारंटाइन सेंटर में ठीक हुए मरीजों को रोडवेज की बस में बिठाकर पुलिस सुरक्षा में घर भेजा गया। क्वारंटाइन सेंटर निरीक्षक के अनुसार कुल चौवालीस मरीजों को क्वारंटाइन किया गया था, जिसमें से सात पॉजिटिव पाए गए तो उनको पहले से ही अस्पताल भेजा जा चुका था। उसके बाद सैंतीस में से दो को छोड़कर सभी अब ठीक हो चुके हैं, उनको भी अब घर पहुँचाया गया है और दो मरीज सैंपल दोबारा जाँच के लिए भेजे गए हैं।
नीलम क्वारंटाइन सेंटर बना रखा था हमने, जिसमें टोटल चौवालीस लोगों को क्वारंटाइन किया गया था, जिसमें से पूर्व में सात पॉजिटिव आ गए थे, उनको निम्स हॉस्पिटल में आगे के इलाज के लिए शिफ्ट कर दिया गया था। शेष बचे सैंतीस में से अभी सभी को घर भेजा जा रहा है। दो दो लोगों की रिपोर्ट सैंपलिंग दोबारा से होगी, उनकी दोबारा जाँच कर ली गई है अभी, तो उनकी कल जाँच आने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। दो लोग अभी यहीं पर रुकेंगे और इनमें से दो लोग Ajmer के हैं, उनको अभी भेजने की कार्रवाई की जा रही है या फिर सुबह तक जैसे भी होगा संभव होगा अभी भेज रहे हैं उनको।
गुलाबी नगरी जयपुर में कई जगह कोरोना संदिग्ध मिलने के बाद सरकार की तरफ से कई क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए थे। खास कई जगह होटलों में, धर्मशालाओं में, ऐसी जगहों पर क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए थे। वहाँ पर जो है अब जो जो लोग ठीक हो गए हैं उनको अब जो है घर पहुंचाने का काम किया जा रहा है। सिंधी कैंप स्थित एक क्वारंटाइन सेंटर को देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है कैमरामैन को कहना चाहूंगा दिखाएं, एक रोडवेज की बस है। इस बस के अंदर जो है इन लोगों को यहाँ से ले जाया जाएगा और अपने घर तक पहुंचाया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर कड़ी पुलिस सुरक्षा जो यहाँ पर देखने को मिल रही है। यहाँ पर पूरी तरीके से रास्ते को जो रास्ते को ब्लॉक किया गया है। उसके बाद ही जो है बाकायदा अनाउंस करते हुए जो भी है इनको लोगों को यहाँ से बस में बिठाया जा रहा है और इन लोगों को यहाँ से जो है घर पहुंचाया जाएगा। ये वो लोग हैं जो यहाँ पर कोरोना संदिग्ध की आशंका को देखते हुए इन सभी को जो है यहाँ से घर भेजा जा रहा है। और देख सकते हैं कि ये लोग जो है एक एक करके यहाँ से इस होटल जो थी, इस होटल के अंदर क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था। अब इस चूंकि इनकी जो अवधि है या इनका स्वास्थ्य ठीक हो चुका है तो उसको देखते हुए प्रशासन अब इन लोगों को घर पहुंचाने का काम कर रहा है, जिसकी तैयारी यहाँ पर आज चल रही है। आप देख सकते हैं कि लोग जा रहे हैं और बस में बैठ रहे हैं, उसके बाद बस यहाँ से रवाना होगी और अब इन लोगों को अपने अपने घर पहुंचाने का जो है काम प्रशासन की तरफ से किया जा रहा है। तो ऐसे में कोरोना जो बीमारी है उससे जो लोग लगातार प्रशासन को सहयोग कर रहे थे, उस सहयोग के बाद जो है लोग क्वारंटाइन सेंटर पहुंचे थे। तो क्वारंटाइन सेंटर में अब चूंकि उनके ठीक होने पर जो है प्रशासन उनके घर पहुंचाने का इंतजाम भी कर रहा है। कैमरा पर्सन रामकिशन सैनी के साथ हनुमान सिंह चारण, A1TV Jaipur.
चलिए समय यहाँ पर एक ब्रेक का है, कुछ और खबरों के।